नमस्कार दोस्तों, आप सभी का दिल से स्वागत करता हूं stock for money YouTube channel पर। मैं बात करने जा रहा हूं दोस्तों pharmaceuticals company Suven pharma limited के बारे में। इस कंपनी के रिलेटेड एक बहुत ही बढ़िया न्यूज सामने आ रहा है दोस्तों। तो आइए डायरेक्टली पहले न्यूज को देखते हैं, इसके बाद दोस्तों कंपनी के ऊपर डिटेल में यहां पर चर्चा करेंगे। आज के दिन कंपनी ने अपना प्रेस रिलीज करके यहां पर बताया दोस्तों, यहां देखिए C S I R I I C T and Suven Pharmaceuticals Limited joined hands for the process of technology transfer and manufacture of anti COVID drugs Molnupiravir and two D G. जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर एक बेहतरीन न्यूज है आज के समय के लिहाज से अगर देखेंगे दोस्तों, अभी के समय के लिहाज से अगर देखेंगे चारों तरफ कोविड का माहौल है और ऐसे में कंपनी जो है मोलनुपिराविर का यहाँ पर मैन्युफैक्चर करते हुए दिखेगा दोस्तों। और जो ड्रग है जो कि हमारा डीआरडीओ के द्वारा यहाँ पर विस्तार किया गया था, डीआरडीओ के द्वारा यहाँ पर आविष्कार किया गया था दोस्तों, जो जिसका नाम है टू जी ड्रग, इसको यहाँ पर ये मैन्युफैक्चर करता हुआ आने वाले समय में दिखेगा। अगर हम डिटेल में इसको देखेंगे, ये देखिए Suven pharmaceuticals limited, C S A, C S I R Indian Institute of Chemical Technology Hyderabad and C S I R National Institute of Interdisciplinary Services Sciences and Technology Thiruvananthapuram have entered into an agreement for the process technology transfer and manufacturing of the anti-COVID drug molnupiravir and 2DG। यहाँ पर दोस्तों ये जो है यहाँ पर दोनों कंपनी, ये दोनों जो गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशन है यहाँ पर इन्होंने इनको यहाँ पर परमिशन देते हुए इनको जो है कोविड नाइन्टीन की दवा बनाने के लिए यहाँ पर अनुमति प्रदान कर दिए हैं और ये आने वाले समय में ये दवा बनाते हुए दिखेगा दोस्तों। काफ़ी बेहतरीन और पॉजिटिव न्यूज यहाँ पर हमको मिल रहा है। अगर हम बात करेंगे सुवेन फार्मास्यूटिकल्स लिमिटेड के बारे में दोस्तों, तो देखिए Suven is an integrated contract development and manufacturing operation company है। ये देखिए सी सी डी एम ओ में काम करता है, कॉन्ट्रैक्ट मैन्युफैक्चरिंग करता है। Suven Pharmaceuticals provide services to leading global life science and fine chemical measures including custom synthesis, press R and D, तमाम चीजें करता हुआ देखिए ये 1989 से ये कंपनी यहाँ पर एग्जिस्ट है दोस्तों। Suven is dedicated to going beyond commitment and delivering research and development and manufacturing solution with flexibility, quality, speed and cost effectiveness. जो है ये सुवेन फार्मास्यूटिकल्स यहाँ पर ये जो है अपना मिशन लेके ऐसे चलता है दोस्तों। देखा जाए कंपनी तो फार्मास्यूटिकल्स कंपनी का एक दिग्गज कंपनी यहाँ पर माना जाएगा दोस्तों। आइए कंपनी के और कुछ पैरामीटर को भी यहाँ पर थोड़ा सा डिटेल में चर्चा करे कर लेते हैं। कंपनी देखिए सीडीएमओ से दोस्तों यहाँ पर कॉन्ट्रैक्ट डेवलपमेंट मैन्युफैक्चरिंग से 56 परसेंट की यहाँ पर रेवेन्यू जनरेट करता हुआ नजर आता है। Contract technical services and formulation से ये 8 परसेंट की रेवेन्यू जनरेट करता है। और देखिए स्पेशलिटी केमिकल्स भी में ये काम करता है दोस्तों, 36 परसेंट की रेवेन्यू कंपनी स्पेशलिटी केमिकल्स से जनरेट करता हुआ दिख रहा है। अगर हम लोकेशन वाइज देखेंगे कहां कहां से ये रेवेन्यू अपना अर्न करता है, ये देखिए यूरोप जैसे बाहरी देशों से 79 परसेंट की यहाँ पर रेवेन्यू आता है कंपनी के पास, इंडिया से 5 परसेंट देखिए, और यूएसए देखिए 6 परसेंट की रेवेन्यू जनरेट करता हुआ दिख रहा है। उधर देखिए यहाँ पर 10 परसेंट की कंपनी रेवेन्यू जनरेट करता है करता हुआ दिख रहा है दोस्तों। अगर हम ग्लोबल प्रेजेंस की बात करेंगे तो यहाँ पर बेहतरीन यहाँ पर नजर आता है सुवेन फार्मास्यूटिकल्स लिमिटेड। नेक्स्ट अगर हम कंपनी की रिटर्न प्रोफाइल को यहाँ पर थोड़ा सा चेक करेंगे, ये देखिए दोस्तों यहाँ पर रिटर्न प्रोफाइल पहले नहीं, पहले आइए कंपनी के जो है रेवेन्यू के ऊपर थोड़ा सा नजर डालते हैं, कंपनी के नंबर्स के ऊपर यहाँ पर थोड़ा सा नजर डालते हैं। देखिए 2019 में 377 करोड़ का रेवेन्यू, 833 करोड़ का रेवेन्यू और 1009 करोड़ का रेवेन्यू कंपनी जनरेट करता हुआ नजर आ रहा है दोस्तों। यहाँ पर 2019 से 2021 के बीच एक ग्रोथ फेज में कंपनी चल रहा है, एक स्टेडी ग्रोथ यहाँ पर देखने के लिए आपको मिलेगा। नेट प्रॉफिट को चेक कर लेते हैं इसमें क्या हो रहा है। 2019 में देखिए 109 करोड़, 268 करोड़, 308 करोड़ दोस्तों। अगर हम ईपीएस की बात करेंगे, यहाँ देखिए 2019 में 8.59 था, इसमें बढ़ गया दोस्तों 2020 में 24.91, बट यहाँ पर 2021 में थोड़ा सा घट गया है, देखिए 14.23 हो गया है कंपनी का ईपीएस। आरओई में देखिए 30.68। कंपनी देखा जाए तो दोस्तों यहाँ पर ईयर वाइज बेहतरीन परफॉर्मेंस करता हुआ दिख रहा है। कंपनी की अगर हम क्वार्टरली परफॉर्मेंस को देखेंगे रेवेन्यू के ऊपर, देखिए इसमें भी थोड़ा बहुत उतार चढ़ाव है, बट एक यहाँ पर आपको इतना डिसेंट यहाँ पर रेवेन्यू आपको देखने के लिए मिलेगा। 237 करोड़, 274 करोड़ दिसंबर 2020 में था, मार्च में देखिए 259 करोड़ का यहाँ पर कंपनी रेवेन्यू जनरेट किया है। और दिसंबर में 97 करोड़ का नेट प्रॉफिट था और ये देखिए मार्च 2021 में 64 करोड़ की नेट प्रॉफिट है। नेक्स्ट अगर हम कंपनी की शेयर होल्डिंग पैटर्न को देखेंगे, ये देखिए 60 परसेंट ऑफ होल्डिंग प्रमोटर के पास है दोस्तों, और पिछले एक साल से कोई भी चेंजेस यहाँ पर प्रमोटर करता हुआ नजर नहीं आ रहा है, कोई भी शेयर प्लेस होता हुआ नहीं दिखेगा प्रमोटर का। एफ I I की बात करेंगे, देखिए यहाँ पर क्या करते हैं बेहतरीन दोस्तों, यहाँ पर हाईएस्ट होल्डिंग देखिए यहाँ पर मार्च 2021 में कर दिए हैं 6.93 परसेंट की होल्डिंग। यहाँ पर पूरा माल देखिए एफ I I उठा लिए दोस्तों।
कंपनी की अहमियत इनको पता चल गया। डीआईआई देखिए 5.52% की होल्डिंग डीआई के पास, इन्होंने भी भाई साहब देखिए बढ़ा दिए हैं अपना होल्डिंग। बाकी जो भी है पब्लिक यहाँ पर होल्ड करते हैं सत्ताईस दशमलव पाँच छः परसेंट की होल्डिंग दोस्तों। शेयर होल्डिंग पैटर्न वाइज देखेंगे तो काफ़ी जब मजबूत और ज़बरदस्त नजर आता है दोस्तों। यहाँ पर फॉरेन इन्वेस्टर जो है यहाँ पर दबा के माल खरीद लिए हैं। अगर हमारा डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन की बात करेंगे, इन्होंने भी यहाँ पर दबा के माल खरीदते हुए दिख रहा है। नेक्स्ट अगर हम कंपनी की बैलेंस शीट को चेक करेंगे, देखिए कंपनी का टोटल रिजर्व एंड सरप्लस देखिए दोस्तों एक हज़ार उनचालीस करोड़ का यहाँ पर रिजर्व एंड सरप्लस है और पिछले साल ये था देखिए 770 करोड़ का इनका रिजर्व सरप्लस, तो यहाँ पर इंक्रीज होता हुआ आपको दिखेगा। लॉन्ग टर्म बोरिंग्स 35.59 ये था दोस्तों 91.25 करोड़ का, अब कंपनी जो है यहाँ पर घटाते हुए नजर आ रहा है। शॉर्ट टर्म में देखेंगे कर्जा तो देखिए यहाँ पर कर्जा थोड़ा दिख रहा है 105 करोड़ का सिर्फ दोस्तों, ज़्यादा कर्जा तो यहाँ पर देखने के लिए नहीं मिलेगा। 105 करोड़ का यहाँ पर कर्जा आपको दिख रहा है। नेक्स्ट अगर हम कैश एंड कैश इक्विवेलेंट देखिए सिर्फ 10 करोड़ साढ़े नौ करोड़ का कैश एंड कैश इक्विवेलेंट है। कंपनी का करंट इन्वेस्टमेंट देखिए 180 करोड़ यहाँ पर इन्वेस्ट करके रखा है। टोटल एसेट की बात करेंगे तो एक हज़ार तीन सौ अंठानवे करोड़ है और ये एसेट आपको ईयर वाइज इंक्रीज होते हुए देखने के लिए मिल रहा है दोस्तों। देखा जाए तो दोस्तों कंपनी तो अपने सेक्टर में बेहतरीन नजर आ रहा है। और कुछ पैरामीटर को अगर हम चेक करेंगे कंपनी के दोस्तों, यहाँ पर इनकी पीयर कंपनी के साथ अगर हम इसको थोड़ा सा कंपेयर करेंगे, ये देखिए सुवेन फार्मास्यूटिकल्स लिमिटेड की अगर हम यहाँ पर देखेंगे पी रेशियो दोस्तों, यहाँ देखिए 33.76 पी में कंपनी अभी चल रहा है, यहाँ देखिए 33.76 है। अगर हम सन फार्मा की बात करेंगे ये है दोस्तों 54 का और डीवीज लैब देखिए 58 है। सिप्ला की अगर बात करेंगे तो 32.76। Subhen Pharma यहाँ पर जो है ज़्यादा यहाँ पर ओवर वैल्यूड नज़र नहीं आता है। अगर आरओई की बात करेंगे, ये आरओई में भी देखिए दोस्तों यहाँ पर 30.68% की आरओई है Subhen Pharma का, जिसमें सन फार्मा का देखेंगे तो 6.24 है, 21.34 है, डिवीज लैब का डॉक्टर रेड्डीज का 11.06 है। सिप्ला की बात करेंगे देखिए तेरह दशमलव एक दो है। ऐसे में सुवेन फार्मास्यूटिकल्स लिमिटेड बेहतरीन नजर आता है दोस्तों, एक बेहतरीन काउंटर जो है आपके लिए साबित हो सकता है। डेप्ट टू इक्विटी रेशियो देखेंगे तो ये 0.12 नजर आएगा। देखा जाए दोस्तों तो बेहतरीन यहाँ पर नजर आता है। आप कंपनी के ऊपर बिल्कुल नजर बना के चल सकते हैं दोस्तों, और इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपना खुद का रिसर्च आप जरूर इसमें कर सकते हैं और इसमें पोजीशन बनाने के लिए सोच सकते हैं दोस्तों। बस आज के लिए इतना था। वीडियो अगर अच्छा लगा तो एक लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा दोस्तों। जय हिंद।